नमस्कार and welcome to StudyIQ my dear friends. मैं हूं प्रशांत मावानी। I hope you are doing good. आज 9th July 2020 है। दिन की शुरुआत करेंगे टोनी रॉबिन्स के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कोट के साथ। तो setting goals is the first step in turning the invisible into the visible. जो चीज रियलिटी आज नहीं बनी है उस चीज को रियलिटी बनाना चाहते हैं तो the first step we should take, पहला जो स्टेप हमें लेना चाहिए वो है कि अपने गोल को सेट करना। गोल को सेट करने के लिए आप कोई भी अपनी डायरी, कंप्यूटर अगर हो सके तो लिखिएगा। टाइपिंग करने से लिखना जो है वो ज़्यादा ट्रेडिशनल है, ज़्यादा हमारे मसल मेमोरी के साथ जुड़ा हुआ है। तो किसी भी डायरी में लिख दीजिए, किसी पेपर के ऊपर क्लियरली अपने गोल्स जो हैं उनको डिफाइन कर दीजिए कि आप अपने गोल्स जो हैं वो क्या-क्या आपके गोल्स हैं और कैसे आप इनको अचीव करेंगे, और मेक श्योर कि आप इसके ऊपर एक टाइम या फिर एक डेट जो है वो ज़रूर लगाएं। इसके साथ डियर फ्रेंड्स, StudyIQ की टीम ने मिलकर एक स्मार्ट कोर्स डिजाइन किया है। ये स्मार्ट कोर्स सिविल सर्विसेज की एग्जामिनेशन के लिए है। ये प्री और मेंस दोनों को कवर करता है। ज़्यादा जानकारी के लिए डाउनलोड करें हमारा मोबाइल एप्लीकेशन। टेंथ जुलाई यानी कि कल तक ईएमआई का ऑप्शन भी अवेलेबल है, तो make the most out of it. आज के लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए check out my Telegram channel. आप मुझे फेसबुक के ऊपर भी फॉलो कर सकते हैं। लेक्चर को दूसरे स्टूडेंट्स के साथ शेयर जरूर करें। आज का वीडियो अगर आपको पसंद आता है then hit the like button, और हमारे ओवरऑल एफर्ट्स को सपोर्ट करने के लिए प्लीज़ मेक श्योर कि आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर दीजिए। अगर आपने ऑलरेडी सब्सक्राइब कर लिया है तो दूसरे लोगों को भी StudyIQ के बारे में ज़रूर बताइएगा। डियर फ्रेंड्स, आज हमारे टेबल के ऊपर काफ़ी इंटरेस्टिंग आर्टिकल्स हैं, राइट। The Hindu में से दो आर्टिकल हैं, दो आर्टिकल्स जो हैं, आई, uh, हिंदू में से तीन आर्टिकल्स हैं, सॉरी दो आर्टिकल्स हैं, uh, दो आर्टिकल्स टाइम्स ऑफ इंडिया में से हैं, uh, एक इंडियन एक्सप्रेस का आर्टिकल है और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही इंटरेस्टिंग आर्टिकल है स्टेट्समैन का, ये यूनाइटेड नेशन के ऊपर है। तो सबसे पहले बात करते हैं The Hindu के एक एडिटोरियल के बारे में, a case for extension. A case for extension जो है ये एमजी नरेगा के साथ जुड़ा हुआ है। कुछ फैक्ट्स के साथ शुरुआत करते हैं। एमजी नरेगा में जो 100 डे की लिमिट है तो 8.4 लाख यानी कि आठ लाख चालीस हजार जितने गरीब घरों को 80 डेज का काम मिला है एमजी नरेगा के तहत। 1.4 लाख यानी कि एक लाख चालीस हजार लोगों को फुल कोटा, जो 100 डेज का कोटा है, ये फुल काम मिला है एमजी नरेगा के तहत। कोविड नाइन्टीन की वजह से जो लॉकडाउन हुआ, लॉकडाउन की वजह से आपको पता है कि you know means Covid nineteen, ये पूरे चेन ऑफ इवेंट ऐसी हैं कि कोविड की वजह से हुआ लॉकडाउन, और लॉकडाउन की वजह से जो माइग्रेंट्स हैं वो घर अपने वापस चले गए। माइग्रेंट्स जनरली अर्बन एरिया में काम करते हैं। जनरली स्पीकिंग ज़्यादातर लोग जो हैं वो अर्बन एरिया में, गरीब एरिया में से, गरीब और ग्रामीण विस्तार से वो अपना घर छोड़कर, अपना वतन जो है वो छोड़कर वो अर्बन एरिया में जाते हैं काम करने के लिए। ये सारी चीज़ें आप जानते ही हैं, कुछ बेसिक चीज़ें हैं जो हम सब बिना किसी स्पेशल तैयारी के भी हमें पता है कि बाहर से लोग जो हैं वो हमारे शहरों में काम करने के लिए आते हैं। हमारे का मतलब है कि हम यहाँ से पहले टाइम मीन्स पहले से रहते हैं, कभी ना कभी हमारे भी ग्रैंडफादर्स फोर फादर्स ने माइग्रेशन किया था। ओके, तो कोविड नाइन्टीन की वजह से ये पूरी चेन ऑफ इवेंट क्रिएट हुई। अब घर वापस चले गए हैं तो गांव वापस चले गए हैं ख़ास करके, तो वहाँ पर उनके पास कोई ऐसा ख़ास सोर्स ऑफ इनकम नहीं है, तभी तो उन्होंने वहाँ से अपना गांव जो है वो छोड़ा था। जिनके पास अगर बहुत बड़ी ज़मीन है तो वो लोग आज भी उस एरिया में रहते हैं and they are doing quite well, reasonably well. लेकिन जिनके पास ज़मीन नहीं थी, जिनके पास अगर ज़मीन है तो बहुत ही छोटी थी और परिवार में let's say पाँच छः लोग हैं, पाँच छः भाई हैं, फिर डिवीज़न होगा प्रॉपर्टी का, तो ये सारी चीज़ों से एक भाई जो है वो खेतीबाड़ी करे और बाकी के जो हैं वो अलग अलग शहरों में चले जाएं ताकि वहाँ पर वो अलग अलग काम कर सके। तो ये इस प्रकार की सिचुएशन एक लंबे टाइम से चल रही थी। अब इनको वापस जाना पड़ा तो एमजी नरेगा ने एक प्रकार से इंश्योरेंस का काम किया है। एमजी नरेगा ने एक सेफ्टी नेट का काम किया है कि इन लोगों को, ये जो माइग्रेंट्स वापस अपने घर पहुंचे हैं, अपने जो वतन गए हैं, तो उनको कुछ ना कुछ काम जो है वो एमजी नरेगा के तहत मिला है। लास्ट ईयर के मुकाबले देखें तो एमजी नरेगा में, एमजी नरेगा की जो डिमांड है वो काफ़ी इंक्रीज हो गई है। और इस साल की बात करें तो कुछ 4.6 करोड़ हाउस होल्ड, यहाँ पर इंडिविजुअल की बात नहीं है, आप 4.6 या फिर 4.6 को आप मल्टीप्लाई कर लीजिए 5 के साथ, रफली स्पीकिंग इतने लोग जो हैं वो एक परिवार में होते हैं। तो मान लेते हैं कि एक परिवार में पांच लोग हैं ऑन एन एवरेज, तो उसमें दो एडल्ट हैं, तो उन दोनों एडल्ट को काम मिला है। तो this this is big thing. लगभग 10-11 करोड़ लोगों को एमजी नरेगा के तहत बेनिफिट मिला है, राइट। तो डिस्ट्रेस जो है, डिस्ट्रेस यानी कि ये जो इश्यू हुआ है, ये जो पूरा लॉकडाउन एक्सेट्रा, तो इसकी वजह से एमजी नरेगा की डिमांड जो है वो काफ़ी बढ़ चुकी है। बहुत सारे स्टेट्स और बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट्स ऐसे हैं खास करके जिसमें एमजी नरेगा की डिमांड जो है वो लास्ट ईयर के मुकाबले डबल और बहुत सारी जगहों पर ट्रिपल हो चुकी है। तो एक बहुत रिलीफ देने का काम किया है एमजी नरेगा ने, नो डाउट। अब प्रश्न ये उठ रहा है, डिमांड ये उठ रही है कि एमजी सेंट्रल गवर्नमेंट को एमजी नरेगा जो है उसको और ज़्यादा एक्सटेंड कर देना चाहिए, उसमें डेज जो है वो और ज़्यादा एक्सटेंड कर देने चाहिए स्टेट बाय स्टेट बेसिस। अगर किसी एक पर्टिकुलर राज्य में मान लीजिए कि खेती बाड़ी की साइज़ जो है वो बहुत ही छोटी है, जनरली स्पीकिंग हमारे देश के किसानों की जो किसानों के पास जो खेती बाड़ी है उनकी साइज़ वैसे देखा जाए तो 80-85% के पास जो खेती बाड़ी की ज़मीन है तो उनकी कैटेगरी हो जाती है माइक्रो या फिर आप उनको कह सकते हैं स्मॉल फार्मर्स।
तो एक छोटा किसान जो है वो अफोर्ड नहीं कर पाएगा ट्रैक्टर और ये सारी चीज़ें, और अगर उस किसान को चाहिए कुछ मजदूर तो भी वो इतना अफोर्ड नहीं कर पाएगा, सारा काम खुद ही उनको करना पड़ेगा या फिर परिवार के लोगों को ही डिप्लॉय करना पड़ेगा। तो how about ऐसा भी हो सकता है कि एमजी नरेगा जो है उसके तहत सपोर्ट देने के लिए, किसानों को सपोर्ट देने के लिए, अगर मान लीजिए कि एक छोटी सी ज़मीन है और उसमें तीन लोग काम कर रहे हैं, तो जिन जिस व्यक्ति की वो ज़मीन है और दूसरे दो व्यक्ति जो हैं उनको एमजी नरेगा के तहत जॉब दी जा सकती है, भले ही वो अपनी ही खेती में काम करें, लेकिन कुछ दिन जो हैं खेती बाड़ी के वो कवर किए जा सकते हैं। तो इस प्रकार की एक फ्लेक्सिबिलिटी, इस प्रकार का एक एक्सटेंशन, और स्टेट बाय स्टेट, कई स्टेट में कुछ और प्रकार का काम चाहिए, कई स्टेट में आपको you know rural development करना है, और आज तक जो इंश्योरेंस के तौर पर इसका इस्तेमाल, means it's not an insurance, लेकिन एक इंश्योरेंस की तरह ही कि जब डिस्ट्रेस होता है, जब सिचुएशन और ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाती है, तो एमजी नरेगा जो है खास करके सबसे गरीब व्यक्ति है उनके लिए एमजी नरेगा एक प्रकार का सेफ्टी नेट इंश्योरेंस के तौर पर काम करता है। तो अब हमें इसको एक और लेवल पर ले जाना चाहिए, इसको एक रूरल डेवलपमेंट का व्हीकल हमें बनाना चाहिए। You know advance planning करके जो इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करना है, ये सारी चीज़ों के लिए एमजी नरेगा का इस्तेमाल हो सकता है। तो इसका फ़ायदा भी होगा। जिस प्रकार से ये जो पूरा चेन इवेंट, ये जो चेन ऑफ इवेंट की शुरुआत हुई, कोविड नाइन्टीन, लॉकडाउन, माइग्रेंट एक्सोडस, इसी प्रकार से एमजी नरेगा जो है उससे लोगों को जॉब मिलेगी, रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट क्रिएट होगा, इससे और ज़्यादा डेवलपमेंट होगा, ग्रोथ होगा, you know, तो ये भी एक चेन ऑफ इवेंट हम क्रिएट कर सकते हैं। Moving on to next item, ये आर्टिकल टाइम्स ऑफ इंडिया में से है, सैयद अकबरुद्दीन साहब ने ये आर्टिकल लिखा है। और आपको पता होगा सैयद अकबर अकबरुद्दीन साहब जो हैं कुछ सालों पहले डीडी न्यूज़ में वो आपको काफ़ी देखने को मिलते थे, क्योंकि वो उस टाइम पर हमारी मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के स्पोक्स पर्सन थे। उसके बाद वो यूनाइटेड नेशंस में हमारे देश के परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव के तौर पर काम कर रहे थे, और फिर कुछ टाइम पहले आई थिंक 2020 के स्टार्टिंग में या फिर 2019 के एंड के टाइम पर समवेयर अराउंड दैट वो रिटायर हुए। तो ये आर्टिकल उन्होंने लिखा है, तो यू कैन अंडरस्टैंड कि एक फॉर्मर डिप्लोमेट ने आर्टिकल लिखा है, तो काफ़ी सारी इंटरेस्टिंग चीज़ आपको यहाँ पर जानने को मिलेगी। 2015 में यूनाइटेड नेशंस को एड्रेस करते हुए शी जिनपिंग साहब ने ये शब्दों का इस्तेमाल किया, community of a shared future of mankind. इनको बहुत ही आसान शब्दों में अगर हम ट्रांसलेट करें, लेमन्स लैंग्वेज में ट्रांसलेट करें, तो मतलब यह है कि चाइना जो है दुनिया को किस प्रकार से देखना चाहता है या फिर कैसे चाइना दुनिया को देखता है। तो चाइना जो भी कर रहा है उसमें मानवता का भला हो, ये चाइना का कोर है। कोर यानी कि उनका जो मेन जो पर्पस है, उनका जो मेन गोल है, वो यही है कि मानवता का भला हो। थोड़ा ज़्यादा हो गया <laughs> 19th CPC National Congress in 2017 इसमें भी चाइना के जो डिप्लोमेट्स हैं उन्होंने building a community with a shared future for mankind इस प्रकार की इस प्रकार के शब्दों का इस्तेमाल किया। फिर चाइना का यही क्लेम है कि जो बी आर आई है यानी कि Belt and Road Initiative, dear friends, Belt and Road Initiative को मैंने काफ़ी बार एक्सप्लेन किया है, तो आई थिंक अब इसको एक्सप्लेन करने की इतनी ज़्यादा आवश्यकता नहीं है। और वैसे भी बी आर आई जो है वो कोई नया प्रोजेक्ट नहीं है, ये बहुत सालों से चल रहा है, तो I am sure आपको इसके बारे में पता होगा। अगर नहीं पता है देन लेट मी नो, तो मैं आपको इसको एक्सप्लेन कर दूंगा जब भी मौका मिलेगा तब। ऐसा नहीं है कि कल एक्सप्लेन करूंगा, जब भी बी आर आई के ऊपर कोई बातचीत होगी then I will explain it. तो let me know in the comment section, बताइए कि कितने नए स्टूडेंट्स हैं और वो बी आर आई को थोड़ा और अच्छी तरीके से जानना चाहते हैं। ओके, आपकी स्क्रीन के ऊपर जो तस्वीर है आप जानते होंगे इनको, एंटोनियो गुटरेस इनका नाम है। बेसिकली ये पोर्तुगल से हैं और यूनाइटेड नेशन की जो ये यूनाइटेड नेशन जो है उनके सेक्रेटरी जनरल हैं एंटोनियो गुटरेस साहब। और उन्होंने भी ध्यान रखिए कि उन्होंने भी चाइना के ये जो शब्द हैं community of shared future of mankind, इनका इस्तेमाल किया। बहुत सारी यूनाइटेड नेशन की जो एजेंसीज हैं वो भी ऐसे ही शब्दों का इस्तेमाल अपने डॉक्यूमेंट्स में कर रही हैं। तो आई थिंक आप में से ज़्यादातर लोगों को यहाँ पर कुछ कनेक्शन दिख रहा होगा कि क्या चाइना का इन्फ्लुएंस यूनाइटेड नेशंस के ऊपर इंक्रीज हो गया है, क्या चाइना का प्रभाव एंटोनियो गुटरेस साहब के ऊपर भी है, राइट। ये कुछ प्रश्न आप डेफिनेटली उठा सकते हैं, आपके दिमाग में उठने भी चाहिए। अगर नहीं उठे हैं then it's well, it's okay. आज हम जो लास्ट आर्टिकल हैं उसमें ऐसी कुछ चीज़ों के बारे में, बहुत सारी इंटरेस्टिंग चीज़ों के बारे में बात करने वाले हैं। 73rd session in 2018 even called for community of shared future of for mankind in cyber space. आपको पता है कुछ दिनों पहले मैंने आपको बताया था कि बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव पहले जो रोडवेज और वाटरवेज के माध्यम से आज चाइना जो है वो एक digital what we say digital silk route भी तैयार कर रहा है, इज़न्ट इट? ये जो ह्यूवेई हैं, ZTE हैं, फिर uh, दूसरी ऐसी कंपनीज हैं, अलीबाबा एक्सेट्रा, तो ये सारी कंपनीज जो हैं uh, इनके माध्यम से एक डिजिटल सिल्क रूट भी तैयार चाइना कर रहा है। तो ये हर एक लेवल पर ये कम्युनिटी शेयर्ड फॉर फ्यूचर इस प्रकार के शब्दों का इस्तेमाल किया जा रहा है। चाइनीज़ स्कॉलर्स जो हैं वो एक चीज़ का इस्तेमाल करते हैं, वो कहते हैं तियांगशिया। अब मुझे पता नहीं मैंने कितना अच्छा प्रोनाउंसिएशन किया इसका। तियांगशिया जो है इसका मतलब है all under heaven system. Basically China के जो चाइना का जो एक ओवरऑल मीन्स उनके लीडर्स कहते थे पीस एंड डेवलपमेंट, New security concept, call for harmonious world, ये सारे जो बड़े बड़े शब्दों का इस्तेमाल चाइना कर रहा था। तो उसमें एक लिउ मिंग नाम के व्यक्ति थे, चाइनीज स्कॉलर हैं, तो उन्होंने पांच ऐसे पॉइंट्स दिए। Development of a new model for major power competition, major power competition के लिए एक नया मॉडल तैयार करें China. Shifting security concerns to non traditional threats, promoting win-win economic cooperation instead of trade and technology competition, integration integrating non-Western uh, practices and governance with Western system of universal values, और फिफ्थ है managing economic development in a way that ensures ecological balance. Ecological balance without competition. मैं आपको रफ ट्रांसलेशन यहाँ पर प्रोवाइड कर रहा हूँ कि जो नॉन ट्रेडिशनल थ्रेट्स हैं, सिक्योरिटी कंसर्न्स जो हैं, बेसिकली सिक्योरिटी में चाइना मिलकर काम करे देश दुनिया के साथ, ऐसा इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो कि इकोलॉजिकल बैलेंस जो है वो डिस्टर्ब ना हो। अब आप मैं मेरे पास बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल्स हैं, right, but I would just give you one. Dams, China Tibetan rivers के ऊपर डैम्स बना रहा है। इसमें ब्रह्मपुत्र है, बड़ी बड़ी नदियों के नाम ले रहा हूँ, फिर इरावदी है, then you have Mekong. Mekong के ऊपर तो उन्होंने एक ऐसा डैम बनाया है, उस डैम में इतना पानी स्टोर हो सकता है कि पूरा लंदन सिटी, अब लंदन सिटी कोई छोटा सिटी नहीं है, बहुत बड़ा सिटी है, पूरा लंदन सिटी डूब जाए, पूरा लंदन सिटी डूब जाए, इतना पानी इस डैम में स्टोर करने की कैपेसिटी है। तो ऐसे डैम्स बना रहा है चाइना। और स्टेटमेंट्स उनके देखिए, इकोलॉजिकल बैलेंस, तो यहां पर आपको काफी एक कॉन्ट्राडिक्शन, जो कहते हैं और जो करते हैं उसमें एक बहुत बड़ा गैप हमें देखने को मिल रहा है। भारत के साथ 1954 में भारत और चाइना ने पंचशील एग्रीमेंट साइन किया, और ये जो पंचशील एग्रीमेंट है उसमें विन विन आउटकम के बारे में बात की गई है। उसमें यह बताया है कि भारत और चाइना के बीच में कंपटीशन नहीं होना चाहिए, इनफैक्ट भारत और चाइना के बीच में कोऑपरेशन होना चाहिए। लेकिन क्या रियलिटी में you know China हमारे साथ कोऑपरेशन कर रहा है या फिर एक कट थ्रोट कंपटीशन कर रहा है? फिर वो कहते हैं कि उनका जो बड़ा फोकस है, उनका जो एक ओवरऑल बिग पिक्चर जो चाइना देख रहा है वो ये है कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट हो, you know security threats को काउंटर किया जाए, drug trafficking, money laundering, epidemics and pandemics में मिलकर काम करें, ह्यूमन ट्रैफिकिंग में मिलकर काम करें, फिर polar regions, outer space, cyber space, ये सारी जगहों पर मिलकर काम करने की बात कर रहा है चाइना।
इंटीग्रेशन के बारे में बात कर रहा है चाइना, लेकिन रियलिटी ये है कि धीरे धीरे करके चाइना अपना जो सॉफ्ट पावर है, चाइना ने बहुत सारे देशों को अट्रैक्ट करने में भी, नॉट जस्ट देश में कहूँगा, बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस को भी, institutions as well as nations को अपनी तरफ आकर्षित किया है। आप सोचिए कि कुछ सालों पहले की बात है कि अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में if I am not wrong 54 देश हैं टोटल। ये 54 देश के जो लीडर्स हैं वो मीटिंग में गए थे चाइना। आप सोचिए तो एक पूरा कॉन्टिनेंट जो है उनके सभी लीडर्स जब एक देश में एक शी जिनपिंग को मिलने के लिए जाते हैं, चाइना अफ्रीका जो समिट थी काफ़ी शानदार, काफ़ी बड़ी थी। बीआरआई के माध्यम से कितने सारे देशों में इन्वेस्टमेंट किया है, बहुत सारे देशों के प्रॉब्लम्स चाइना ने सॉल्व किया है। तो सॉफ्ट पावर जो है उनका इंक्रीज होते जा रहा है। और आपको पता है कि सॉफ्ट पावर से अभी कुछ ही दिनों पहले की बात है, isn't it, we were talking about Hambantota, कि कैसे हम्बनतोता जो है उसको 99 इयर्स के लिए लीज पर ले लिया। तो ये भी एक मीन्स, अब आप देखिए कि चाइना जो है वो कहता क्या है और करता क्या है। शायद आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स ये भी सोचेंगे तो इसके बारे में तो हमें पता है, लेकिन द प्रॉब्लम इज़ कि दुनिया के बहुत सारे देश आज भी ये नहीं जानते हैं। On our part we need to deploy those expertise in deciphering China's intent and those with strategic insights to assess this offering. Syed Akbaruddin साहब अपने एक्सपीरियंस से इस आर्टिकल में ये कहते हैं कि भारत को उन सारे लोगों को फ्रंट लाइन के ऊपर, उन सारे डिप्लोमेट्स को हमें डिप्लॉय करना चाहिए, उनको वहाँ पर खड़ा करना चाहिए जो चाइना से आने वाला जो मैसेज है, चाइना के ये जो कदम है, ये जो शतरंज चाइना खेल रहा है, तो ये उनके सारे मूव्स को, उनके आज के मूव्स, उनके पास्ट के मूव्स और उनके फ्यूचर के मूव्स क्या मूव्स क्या क्या हो सकते हैं, वो क्या क्या स्टेप्स उठा सकते हैं, ये सारी चीज़ें जो हैं वो हमें डिकोड करनी चाहिए, इसको अच्छी तरीके से समझना चाहिए, तभी हम चाइना जैसे देश को हैंडल कर पाएंगे। Right, we need to determine whether China's community of shared future, ये जो बड़ी बातें हैं चाइना की, शेयर्ड फ्यूचर ऑफ ह्यूमैनिटी, क्या हमें इसमें पार्ट लेना है, क्या अगर हम पार्ट लेंगे तो क्या हम इसमें फुल्ली पार्ट लेंगे, पार्शियली पार्ट लेंगे या फिर पार्ट नहीं लेंगे, ये चीज़ जो है वो भी हमें क्लियर होनी चाहिए। Moving on to next item, this one is about USA. आपको पता होगा कि कल की ये एक बहुत बड़ी खबर थी कि यूनाइटेड नेशन, पार्डन, यूनाइटेड स्टेट्स जो है, यूएसए ने एफ वन यानी कि जो स्टूडेंट वीज़ा है इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के लिए, उसको रिवोक करने का डिसीजन लिया है। इसकी इम्पैक्ट यूनिवर्सिटीज़ के ऊपर बहुत होगी। क्या आपको पता है कि फॉरेन की जो यूनिवर्सिटीज़ हैं उसमें जो लोकल स्टूडेंट्स हैं उनके, उनकी फ़ीस अलग होती है, इंटरनेशनल स्टूडेंट्स की फ़ीस जो है वो ज़्यादा होती है।
अब इंटरनेशनल स्टूडेंट्स जो हैं उनका कंट्रीब्यूशन देखिए। यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में 11 लाख जितने इंटरनेशनल स्टूडेंट्स हैं, उसमें सबसे ज़्यादा इंटरनेशनल स्टूडेंट्स पता है किस देश के हैं? I tell you in a minute. अगर आपको पता है तो आंसर जो है वो कमेंट सेक्शन में डालिए अभी, और अभी मैं आपको बताऊंगा कि वो आंसर क्या है। इंडिया नहीं है, इंडिया जो है वो सेकंड रैंक के ऊपर है। इंडिया के लगभग 2 लाख जितने स्टूडेंट्स यूएसए में हैं और टोटल ये 11 लाख स्टूडेंट्स जो हैं वो हर साल 41 बिलियन डॉलर जब भी वो फीस पे करते हैं, उनका खर्च सारी चीज़ें, वो टूरिज्म के लिए भी जाते हैं, एक्सप्लोर करते हैं, तो 41 बिलियन डॉलर जो हैं वो ऐड करते हैं यूएसए की इकोनॉमी में स्टूडेंट्स। तो सोचिए कि आप कह सकते हैं कि यूनिवर्सिटीज़, और ख़ास करके इसलिए मैंने ये पॉइंट ऐड किया कि स्टूडेंट्स जो हैं इंटरनेशनल स्टूडेंट्स वो ज़्यादा फ़ी पे करते हैं। तो इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज़ जो भी ये यूनिवर्सिटीज़ हैं तो उनके सर्वाइवल के लिए भी एक बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं इंटरनेशनल स्टूडेंट्स, और नया एनरोलमेंट भी जो है वो अब नहीं होगा इस डिसीजन की वजह से। हमारे देश के 2 लाख जितने स्टूडेंट्स जो हैं वो डायरेक्टली इस पर्टिकुलर डिसीजन की वजह से अफेक्ट होंगे। एक और आर्टिकल है, ये इंडियन एक्सप्रेस में से है, ये भी इसी टॉपिक के साथ जुड़ा हुआ है, इसमें भी कुछ इंटरेस्टिंग पॉइंट्स मुझे देखने को मिले, तो I thought let me combine both this articles. Mister Trump के आने से आपको पता है कि यूएसए की एक रेप्यूटेशन हो गई है कि वो जो डिसीजंस लेते हैं वो बहुत ही अनसर्टेन पॉलिसी होती है, पता नहीं वो कल क्या डिसीजन ले लें। ये जो अनसर्टेनिटी है, इस अनसर्टेनिटी की वजह से बहुत सारे स्टूडेंट्स वहाँ पर पढ़ाई के लिए भी नहीं जाते। बहुत सारे, ऐसा नहीं है कि यूएसए ही दुनिया के देशों में इन्वेस्ट कर रहा है, दुनिया के बहुत सारे, भारत की भी बहुत सारी कंपनीज जो हैं वो यूएसए में इन्वेस्ट करती हैं, तो ऐसे बहुत सारे इन्वेस्टर्स जो हैं वहाँ पर इन्वेस्ट करने से घबराते हैं। तो ये एक देश के लिए चिंता का विषय है। दूसरी जो चीज़ है वो ये है कि यूएसए की हिस्ट्री, अगर यूएसए भारत की हिस्ट्री भी आप देखिएगा, जब भारत को सोने की चिड़िया कहा जाता था तो उस टाइम पर आप देखिए भारत इमिग्रेशन के लिए जो है वो काफ़ी ओपन था। दुनिया के अलग-अलग देशों के लोग जो हैं यहाँ पर आए और सेटल हुए हैं, और इसीलिए भारत का कल्चर जो है, सोसाइटी जो है वो इम्प्रूव होती गई। एनीवे, यूएसए की तो पूरी हिस्ट्री ही जो है वो इमिग्रेंट्स के ऊपर आपको देखने को मिलती है। और यूनिवर्सिटी जो है, आज यूएसए एक सुपर पावर है, उसके पीछे मेन रीज़न जो है वो भी यूनिवर्सिटीज़ हैं। Yes, you will be quite shocked to know this thing, लेकिन रिसर्च एंड डेवलपमेंट जो है ये यूएसए की सबसे बड़ी ताकत है। दुनिया के प्रेसिडेंट्स और प्राइम मिनिस्टर्स कुछ सालों के बाद कैसे फेमस होंगे या फिर कैसे जाने जाएंगे, उन्होंने जिस प्रकार से कोविड नाइन्टीन को टैकल किया है, उनकी जो क्षमता है, उन्होंने जो डिसीजंस लिए हैं, ये डिसीजंस की वजह से वो जाने जाएंगे या फिर बदनाम होंगे। मिस्टर ट्रंप की बात करें तो स्टार्टिंग में उन्होंने कोविड नाइन्टीन को डक करने की कोशिश की। डक यानी कि इसको ये बताया कि ऐसा कुछ है नहीं, it's a simple flu etcetera. उसके बाद चीज़ें सीरियस होने लगी तो फिर वो इसको पॉलिटिसाइज करने लगे, और ये जो उनका मूव है ये कहीं ना कहीं वोटर्स को हैप्पी करने के लिए स्टूडेंट्स को यहाँ से बाहर निकालने की बात वो कर रहे हैं।
अभी एक मीटिंग में मिस्टर ट्रंप ने यह भी बताया कि बहुत सारी यूएसए की स्कूल्स जो हैं उनको बंद रखा है। यूएसए में जो आपको पता है कि स्टेट्स के गवर्नर्स जो होते हैं तो उनके पास भी पावर्स होते हैं, काफ़ी पावर्स होते हैं। तो उन्होंने बहुत सारे स्टेट्स के गवर्नर के ऊपर ये इल्ज़ाम लगाया कि आपने जानबूझकर स्कूल्स जो हैं उनको बंद रखी है ताकि यूएसए और नॉर्मल होने में और वक्त लगे और यूएसए जो है उसमें मीन्स लोग जो हैं वो सेंट्रल गवर्नमेंट के प्रति नफरत करने लगे। तो ये मीन्स अब प्रॉपर इलेक्शन मोड में वो आ चुके हैं, ऐसा बेसिकली हम कह सकते हैं। अब अमेरिकन स्कूल्स और कॉलेजेस जो हैं वो भी भारत की स्कूल्स या फिर दुनिया की दूसरी स्कूल्स और कॉलेजेस की तरह जितना हो सके उतना ऑनलाइन सारी चीज़ें करना चाहती हैं। बहुत ही एक्सट्रीम कॉशियस या फिर बहुत ही you know एक केयरफुल तरीके से स्कूल ओपन धीरे धीरे स्कूल और कॉलेजेस जो हैं वो ओपन की जा रही है। प्रॉब्लम ये है कि फॉरेन के स्टूडेंट्स, और let me tell you first number पर हैं चाइनीज़ स्टूडेंट्स, राइट। यूएसए में लगभग चार लाख जितने चाइनीज़ स्टूडेंट्स हैं। इन चाइनीज़ स्टूडेंट्स को निकालने के चक्कर में भारत के दो लाख स्टूडेंट्स भी इसमें इसकी चपेट में आ जाएंगे। एक तरफ पॉलिटिक्स, एक तरफ ये चाइना का इश्यू, और दोनों के बीच में भारत के स्टूडेंट्स जो हैं वो फंस चुके हैं और हमारे स्टूडेंट्स अफेक्ट होंगे। इसी के साथ साथ यूएसए का जो एजुकेशन सेक्टर है, मेडिसिन सेक्टर है, आईटी सेक्टर है, हॉस्पिटैलिटी सेक्टर है, ये सारी जगहों पर जो इंडियन ह्यूमन कैपिटल का रोल है वो भी उसकी खामी जो है वो भी हमें मीन्स हमें यानी कि यूएसए को देखने को मिलेगी। एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यूएसए की जो यूनिवर्सिटीज़ हैं उनको भले ही यूएसए की गवर्नमेंट से बहुत सारे पैसे मिलते हों, लेकिन उनके इंडिपेंडेंस को भी हमें अप्रिशिएट करना चाहिए। हार्वर्ड और एमआईटी दुनिया की बेस्ट यूनिवर्सिटीज़ में से एक हैं, और आप सोचिए कि उन्होंने सरकार के सामने एक केस फाइल किया है बॉस्टन की एक कोर्ट में, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में। तो ये दिखाती हैं उनकी means this is a reflection of their independence कि हार्वर्ड और एमआईटी और ये कितने इंडिपेंडेंट है कि सरकार के खिलाफ भी ये केस कर देगी। और उनके प्रेसिडेंट जो हैं हार्वर्ड के, उन्होंने तो बताया है कि ये जो डिसीजन लिया है सेंट्रल गवर्नमेंट ने, ये बहुत ही क्रूअल और रेकलेस है, इससे आर एन डी के ऊपर ही इम्पैक्ट होगा। Moving on to next item, green lightning ecological dissemination decimation amidst a pandemic. ये The Hindu का एक आर्टिकल है। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट जो इस आर्टिकल में नहीं है, लेकिन इस इस पॉइंट से मैं इस डिस्कशन की शुरुआत करना चाहूँगा कि क्लाइमेट चेंज की बात करें तो क्लाइमेट चेंज की वजह से जो अलग अलग देश प्रभावित होते हैं तो उसका जो पूरा लिस्ट बनाया गया है उसमें भारत का रैंक है फिफ्थ, पाँचवें स्थान के ऊपर हम हैं। क्लाइमेट चेंज की वजह से सबसे ज़्यादा प्रभावित होने वाले देशों के टॉप फाइव, जो टॉप फाइव है उसमें फिफ्थ रैंक हमारा है।
ये जो वल्नरेबिलिटी हमारी हो चुकी है, ये जो हमारी कमज़ोरी है, ये जो हम हम what we say the right word मुझे नहीं मिल रहा है कि हम एक्सप्लॉइट हो सकते हैं, नॉट एक्सप्लॉइट लेकिन हम प्रभावित हो सकते हैं क्लाइमेट चेंज की वजह से, और एक बहुत डीपर लेवल तक हम प्रभावित हो सकते हैं। बहुत सारे लोगों का जीवन जो है वो बर्बाद हो सकता है। ये सारी चीज़ें क्यों हो रही हैं? इन सारी चीज़ों के पीछे एक गलत मॉडल है, global development model. Global development model में क्या होता है कि जंगल जो है उसको काटते जाइए, नेचुरल रिसोर्सेज को कट करते जाइए, उसमें से पैसे बनाते जाइए, राइट, इकोनॉमिक ग्रोथ होगा, वेल्थ एक्यूमुलेशन होगी, उसके बाद फिर से आप पेड़ लगाएंगे और फिर से जो आर्टिफिशियल जंगल जो है वो क्रिएट करने की कोशिश कोशिश करेंगे, राइट। ज़रूरी नहीं है आप करेंगे ही, आप कोशिश करेंगे या फिर एक ढोंग करेंगे या फिर एक दिखावा करेंगे। ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में ऐसे मल्टीपल कोविड नाइन्टीन टाइप हमें डिजीज़ देखने को मिले हैं। उसके पीछे मेन रीज़न ये है कि नेचर जो है उसमें बहुत सारे ऐसे ऐसे ऐसी ऐसे जीव जंतु हैं, बहुत सारे ऐसे एनिमल्स हैं, उनके अंदर डिजीज़ होते हैं। जो डिजीज़ उनके अंदर हैं तो ठीक है, मीन्स उनके उनके अंदर वो जो चीज़ें हैं तो that is not a disease, लेकिन वो चीज़ जब हम तक पहुंचती है तब वो हमारे लिए डिजीज़ बन जाते हैं। जैसे कि दुनिया के लिए इंसान जो है वो सबसे बड़ा डिजीज़ है, पूरी दुनिया का सबसे ख़तरनाक, सबसे घातक अगर कोई डिजीज़ है तो वो है ह्यूमन बींग्स। ह्यूमन बींग्स ने ही दुनिया को बर्बाद किया है, इज़न्ट इट? और हम क्या करते जाते हैं, हमारे हम नए नए एरियाज़ बनाते हैं, नई बिल्डिंग्स बनाते हैं, ज़्यादा पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है, तो पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है। आज हम आईवीएफ और you know medical facilities की वजह से लोगों का जीवन जो है वो भी एक्सटेंड हो गया है। पहले फिफ्टी सिक्सटी ईयर्स में लोग मर जाते थे, अब एटी नाइन्टी ईयर्स तक जीते हैं और हम बहुत ही प्राइड लेते हैं क्योंकि हम आर्टिफिशियल ऐसी चीज़, इतनी सारी चीज़ें हैं और फिर इतने लोगों को खाना पीना खिलाना, लगभग एट बिलियन लोगों के लिए फूड सिक्योरिटी के लिए आपको बहुत सारे जंगल को बर्बाद करके वहाँ पर खेती बाड़ी करनी पड़े कर, करनी पड़ती है। जब आप ये जंगल को डिस्ट्रॉय करते हैं तब वो जो लेयर्स हैं, यहाँ पर ह्यूमन बींग्स हैं, यहाँ पर जो डिजीज़ेस हैं, तो डिजीज़ेस जो लेयर्स में फिट हैं, जो लेयर्स में वो रहते हैं, ये सारे लेयर्स टूट जाते हैं और फिर ये डिजीज़ेस हम तक पहुँचते हैं और फिर ये बर्बादी जो अभी हम देख रहे हैं वो देखने को मिलती है। क्या आपको पता है कि अभी लॉकडाउन के टाइम पर ही गवर्नमेंट ने, आपकी स्क्रीन के ऊपर पूरा लिस्ट है अरुणाचल प्रदेश में, आप इसको आराम से पढ़ लीजिएगा, राइट। यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट नाम भी हैं, ईजी टू रीड है तो ये थोड़ा सेल्फ रीड कर लीजिएगा, राइट। आसाम में, फिर uh, ये ये मध्य प्रदेश का है, ओडिशा, गुजरात, कर्नाटका, तो अलग अलग जगहों पर अलग अलग स्पीसीज जो आपको देखने को मिलती है। तो एलिफेंट रिजर्व है, लायन टेल्ड मकैक हैं किसी जगह पर, तो ये सारी जगहों पर डेवलपमेंट, सो कॉल्ड डेवलपमेंट की परमिशन दे दी है। कहीं पर डायमंड की माइनिंग की जाएगी, कहीं पर कोल माइनिंग है, कहीं पर लाइमस्टोन माइन है, एक्सेट्रा।
Draft environment impact assessment government ने लॉन्च किया। इसकी डेडलाइन रखी थी थर्टीएथ जून। अब लॉकडाउन में लोग फंसे हुए हैं तो क्या इसके ऊपर इतना ज़्यादा आपको एक you know opinion देखने को मिलेगा? नो। दिल्ली हाई कोर्ट ने इसको एक्सटेंड कर दिया इलेवेंथ अगस्त तक। एक इंटरेस्टिंग पॉइंट इसमें है, कभी आपने शायद ऐसा नहीं सोचा होगा, सुना होगा कि अगर मान लीजिए as per this particular line, यहाँ पर जो लाइन है इस ड्राफ्ट एनवायरनमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट में कि आप अपना डेवलपमेंट का काम जो है वो चालू कर दीजिए, काम खत्म होने के बाद भी आपको सर्टिफिकेट मिल जाएगा। कि आप जंगल को बर्बाद कर दें उसके बाद आपको सर्टिफिकेट मिल जाएगा। लॉजिकली क्या होना चाहिए कि आपको सर्टिफिकेट मिले उसके बाद आप काम करें, यहाँ पर अदर वे राउंड है। फिर जो फ्रंट लाइन कम्युनिटीज़ हैं, खास करके ट्राइबल लोग जिन्होंने आज तक जंगल को बचाने में एक बहुत बड़ा रोल प्ले किया, तो उनके सेफ्ट गार्ड के बारे में कोई भी चीज़ हमें यहाँ पर देखने को नहीं मिल रही है इस ड्राफ्ट में। मॉनिटरिंग की बात करें, कंप्लायंस की बात करें, तो इसके ऊपर भी ऐसा कोई ख़ास जोर नहीं दिया गया है। डियर फ्रेंड्स, अब वक्त हमारे पास लिमिटेड है, लेकिन ये वाला टॉपिक जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो लेट्स गो थ्रू इट. पचास नेशंस ने मिलकर, पचास देशों ने मिलकर 26 जून 1945 को सैन फ्रांसिस्को में एक चार्टर के ऊपर अपनी दस्तखत की और जन्म हुआ यूनाइटेड नेशंस का। यूनाइटेड नेशंस का सेवेंटी फिफ्थ बर्थडे जो है वो अभी सेलिब्रेट किया twenty twenty six, twenty six June twenty twenty में, और आज यूनाइटेड नेशंस के हैं 193 मेंबर्स। उस टाइम के जो यूनाइटेड नेशंस के general secretary, second general general secretary general थे, उनके शब्द काफ़ी इंटरेस्टिंग हैं, उनको कोट करना चाहूँगा। UN was not created to take mankind to heaven but to save humanity from hell. इसका मतलब यह है कि यूनाइटेड नेशन का जन्म इसलिए नहीं हुआ है कि इंसान या फिर लोगों को स्वर्ग तक ले जाएं, you know, या फिर हेवन ऑन अर्थ के पृथ्वी जो है यहाँ पर स्वर्ग लाएं, ऐसा नहीं है। जो नर्क है उसमें हम ना चले जाएं, उसमें से बचाने के लिए, ह्यूमैनिटी को, इंसानियत को बचाने के लिए यूनाइटेड नेशन का जन्म जो है वो हुआ है। एक चीज़ है कि यूनाइटेड नेशन जो है वो ऐसा कोई हंड्रेड परसेंट परफेक्ट ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, लेकिन एक चीज़ तो है, भले ही आज यूनाइटेड नेशंस शांति स्थापना करने में इतना सक्सेसफुल ना रहा हो या फिर दुनिया के बहुत सारी जगहों पर आपको वायलेंस और ये सारी चीज़ें देखने को मिल रही है, लेकिन फिर भी बहुत सारे ऐसे युद्ध जो हो सकते हैं उसको रोकने का काम तो डेफिनेटली यूनाइटेड नेशन ने किया है। टेररिज्म की बात करें, रेफ्यूजीज़ की बात करें, कोविड नाइन्टीन की बात करें, तो भी आपको देखने को मिलेगा कि यूनाइटेड नेशन जो है दुनिया के देशों को एक करने में नाकामयाब रहा है। अब आठवीं बार Bharat United Nation Security Council का नॉन परमानेंट मेंबर बना है। फर्स्ट जनवरी से हम ये काम जो है वो करेंगे दो सालों के लिए। दस साल पहले ट्वेंटी इलेवन ट्वेल्व की बात है जब भारत जो है वो ये यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का नॉन परमानेंट मेंबर इलेक्ट किया गया था। ये जो 10 साल हैं 2011 से लेकर 2020 तक के, इन 10 सालों में एक पैटर्न आपको देखने को मिलेगी कि चाइना जो है वो धीरे धीरे स्ट्रॉन्ग होता गया है, यूएसए जो है वो धीरे धीरे पीछे हटता गया। खास करके मिस्टर ट्रंप के आने के बाद अमेरिका फर्स्ट, बहुत सारे यूरोपियन देशों देश जो है वो भी अमेरिका से रूठ गए। Trans Pacific partnership, Paris climate deal, फिर जेसीपीओए यानी कि ईरान की न्यूक्लियर डील, नेटो को वीक करना, तो बहुत सारी जगहों से यूएसए जो है वो निकल गया है। अब मैं जो आपको बता रहा था, जो हम चाइना के बारे में बात कर रहे थे स्टार्टिंग में, तो क्या आपको पता है कि पंद्रह ऐसी स्पेशलाइज्ड यूनाइटेड नेशंस की एजेंसीज हैं और इन एजेंसीज के जो हेड्स हैं वो हैं चाइनीज़ डिप्लोमेट्स। चाइना दुनिया का सबसे बड़ा एक्सपोर्टर बन गया। आज दुनिया की जीडीपी का 16 परसेंट चाइना के कंट्रोल में है। धीरे धीरे चाइना जो है वो, चाइना की जो करेंसी है, बताइए चाइना की करेंसी का नाम क्या है, कमेंट सेक्शन में बताइए, ये आपके लिए प्रश्न है। चाइना की करेंसी जो है वो यूएस डॉलर को भी धीरे धीरे बदल देगी, उसकी जगह ले लेगी। ये भी एक you know आने वाले दिनों में हम देख सकते हैं। चाइना ने यह भी क्लियरली बता दिया है कि अगर आप हमारे साथ नहीं हैं तो आप हमारे खिलाफ हैं। अगर आपने तिब्बत के बारे में, दूसरे कोई इश्यू के बारे में कुछ भी कहा तो टेरिटोरियल एग्रेशन आपके ऊपर हो सकता है, जो हमें लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में देखने को मिल रहा है। अगर आपने हमारे खिलाफ कुछ भी कहा तो आपको हम इकोनॉमिकली भी पनिश करेंगे। जैसे कि ऑस्ट्रेलिया ने कोविड नाइन्टीन के ऊपर एक इन्वेस्टिगेशन की बात की तो चाइना ने उनको, उनके ऊपर सैंक्शंस लगाने की बात कर दी और बहुत सारे प्रोडक्ट्स जो है उनके ऊपर इंपोर्ट ड्यूटीज बता इंक्रीज कर दी ऑस्ट्रेलियन प्रोडक्ट्स के ऊपर। China is positioning itself as a defender of global trading system. दुनिया की ट्रेडिंग सिस्टम को बचाने की बात कर रहा है और दूसरी तरफ उन क्लोज के जो लोज हैं, U N C L O S, जिसके बारे में हम कल बात कर रहे थे, साउथ चाइना सी के बारे में हम कल बात कर रहे थे, इज़न्ट it? तो ये सारे लोज को वायोलेट भी कर रहा है। पी फाइव जो एक प्रकार का पुलिस है, राइट, पी फाइव यानी कि अगर आपके एरिया में कुछ इश्यू होता है तो आप किसके पास जाएंगे? क्रिमिनल कोई एक्टिविटी होती है तो you will go to police. In the same way दुनिया में कोई इश्यू होता है, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की डिफेंस सिस्टम जो है, सिक्योरिटी सिस्टम वो है यूनाइटेड नेशन, मीन्स यूनाइटेड नेशन की सिक्योरिटी सिस्टम है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल। इसके पांच परमानेंट मेंबर्स हैं जो आपकी स्क्रीन के ऊपर हैं। ये वाला फ्लैग जो है वो फ्रांस का है और ये वाला फ्लैग जो है वो रशिया का है। बाकी यूएसए हैं, यूके हैं और चाइना है। इनके पास वीटो पावर है और इन्होंने बार बार इसका गलत इस्तेमाल किया है। पी फाइव के कुछ ऐसे देश हैं, फॉर एग्जांपल यूके। यूके एक टाइम पर महाशक्ति था, लेकिन आज वो इतना ताकतवर नहीं है। It's like an old lion, you know, जिन्होंने पहले युद्ध कर लिए, बहुत सारी चीज़ें आपके पास थी, लेकिन आज आप उतने ताकतवर नहीं हैं। तो पी फाइव एक आउटडेटेड ग्रुप है, लेकिन रिफॉर्म्स जो हैं इसके नहीं होंगे, फिलहाल तो नहीं होंगे।
और जब आप यूएन का, यूएनएससी का रिफॉर्म नहीं करेंगे तो आपको दूसरे चैलेंजिंग ग्रुप्स भी देखने को मिल सकते हैं। जैसे कि ये ब्रेटन वुड, ये वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ का एक दबदबा था, फिर उसको काउंटर करने के लिए चाइना ने अपनी खुद की बैंक्स, ग्लोबल बैंक्स निकाली। In the same way France और जर्मनी ने एक अलायंस फॉर मल्टीलेटरलिज्म क्रिएट किया, जिसमें Canada, Mexico, Chile, Singapore, Ghana, ये सारे देश हैं। एक महीने पहले मिस्टर ट्रंप ने बताया था जी टेन और जी इलेवन के बारे में। ब्रिटेन ने डी टेन प्रपोज किया है, जो दुनिया की दस डेमोक्रेसीज मिलकर एक ग्रुप बनाए। फिर एक committee to save the world order भी है, ये भी नौ डेमोक्रेसीज का एक ग्रुप है। लेकिन ये सारे के सारे ग्रुप जो हैं वो फिलहाल यूनाइटेड नेशन के लिए ऐसा कोई बड़ा खतरा नहीं है। फ्यूचर में अगर ये एक्सपांड होते, ताकतवर होते हैं तब होगा। लेकिन let me tell you one thing, ये ऑल ऑफ द सडन नहीं होगा, ये स्टेप बाय स्टेप इंक्रीमेंटली धीरे धीरे यूएन जो है वो वीक होता जाएगा और धीरे धीरे ये सारे ग्रुप जो है वो स्ट्रॉन्ग होते जाएंगे। जस्ट लाइक पिछले दस सालों में धीरे धीरे यूएसए जो है वो वीक होता गया और चाइना जो है वो स्ट्रॉन्ग होता गया। तो ऐसे धीरे धीरे बदलाव हमें देखने को मिल सकता है। पी फाइव जो है वो आज भी रूल्स एंड रेगुलेशंस का खुलेआम उल्लंघन करते हैं। जैसे कि रशिया ने पूरा क्रीमिया का एरिया जो है वो हड़प लिया, चाइना ने साउथ चाइना सी के ऊपर पूरा अपना कंट्रोल कर लिया है, लेकिन दुनिया क्या कुछ उस उनके बारे में कुछ कर पा रही है? नो, क्योंकि वो पी फाइव के मेंबर है। Irresponsible behaviour P five members का काफ़ी कॉमन है, जैसे कि ब्रिटेन और यूएसए ने मिलकर ये इराक के ऊपर अटैक किया था। फिर बाद में उनके प्रेसिडेंट्स और प्राइम मिनिस्टर कहते हैं कि सॉरी हमारी गलती हो गई, हमारे पास तो गलत इंटेलिजेंस था, उस पूरे देश को बर्बाद कर दिया आपने, लेकिन आपको यूनाइटेड नेशन भी कुछ नहीं कर पाया क्योंकि आप पी फाइव के मेंबर हैं। यूके, फ्रांस और यूएसए ने मिलकर सीरिया के रेबल्स को हथियार प्रोवाइड किए और कहीं ना कहीं वही रेबल्स में से जन्म हुआ आईसिस का, लेकिन उनको कुछ कोई नहीं कह पाएगा क्योंकि वो पी फाइव के मेंबर्स हैं। चाइना, चाइना ने नॉर्थ कोरिया को, पाकिस्तान को, लीबिया को, नॉर्थ कोरिया और पाकिस्तान को न्यूक्लियर वेपन्स, लीबिया को, ईरान, सीरिया, इराक, सऊदी, इन सारे देशों को दूसरे ख़तरनाक हथियार जो हैं वो चाइना ने प्रोवाइड किए हैं, बिकॉज पी फाइव का मेंबर है, कुछ नहीं होगा। तो ये भी चीज़ होती आ रही है। तो यूनाइटेड नेशन, अगर यूएनएससी वीक होता गया तो यूनाइटेड नेशन वीक होता जाएगा, और यूनाइटेड नेशन वीक होगा तो क्या पता चाइना जैसा देश जो है वो अपनी लीडरशिप, अपनी अम्ब्रेला के तहत ऑल टुगेदर नया एक ग्रुप बना ले, और फिर यूएन जो है, जैसे उन्होंने ब्रेटन वुड के सामने ये सारी जो अपनी खुद की बैंक्स निकाली हैं, तो इसी प्रकार से यूएन के सामने एक नया ग्रुप खड़ा कर देगा, तो फिर दुनिया क्या करेगी, ये सोचने वाली बात है। That's everything in today's discussion. ये कुछ न्यूज़ आइटम्स हैं, आप देख लीजिएगा, आज वक्त बिल्कुल नहीं है। And I'll see you soon. God bless you all. Jai Hind.